में प्राटना करना जम्मा मानी दिबीरे सिंजी से की विक्रफा पुरूब आपसे दुबर नहीं धन्यवाद केके बिश्या जी अधनी सात्यों देश में प्रतिशोत की भावना से प्रेरे थोकर राजनेतिक प्रतिदिंद्य को के खिलाफ जूटे प्रख्ण बनाये जा रहे हैं और मन गणत आरोप लगाये जा रहे हैं इसका उज्वलन तुधारन है श्रीमती सुनिया गांधी और श्री रावल गांधी को इन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट द्वारा प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉंडरिंग एक्ट में पूर्स्ताज के लिए जो बुलावाग भेजा गया है समझ भेजे गए हैं यह उसका स्पच्परवान है इसके तक हमने आपके सामने अपने वक्तवे रखे हैं मनी लॉंडरिंग का मतलब क्या होता है मनी लॉंडरिंग का मतलब है अनकाउंटेड मनी को उसको नमबर दो को नमबर एक में करना काले धन को एक विदिवत रूप से उसको लीगल टेंडर लीगल अकाउंट डालना दूसरा एक कंपनी से पैसा दूसरे कंपनी में डालना दूसरे से तीसरे में डालना चौथा डालना इसको मनी लॉंडरिंग कहते हैं मोदी जी की सरकार आते ही उन्होंने रिवेंशन और मनी लॉंडरिंग एक्ट के अंतरगत केस रेइस्टर किया गया और उस केस को 2015 में ही इन्फोर्स्मेंट डायरेक्टरेट ने तत्यहीन होने के नाते उसे बंद कर दिया आज तक कोई एफायार दर्ज नहीं की गई है किसी स्थार पर भी मानिस रुमन्यम स्वामी ने एक प्राइविट लिटिगेशन लगाया पट्याला कोट डेली में और उसमें अन्रोट किया कि एफायार दर्ज की जाए अदालत में समंज इशू किये समंज इशू हो जाने पर उनका जवाब दिया गए दर्ज प्रस्तुत किये गए उसके बाद सुब्रमन्यम स्वामी जी को अदालत में अपना बयान देने के लिए समंज भेजे गए उसको उन्होंने हाई कोट में चैलेंज किया और हाई कोट ने स्टेव दे दिया अगर उनके पास तत्य थे सुर्मन्यम स्वामी जी के पास तो उनको समंज उनके बुलावे के आधार पर कोट में पेश होना था बयान देने थे तत्य प्रस्तुत करने थे वो नहीं किया हाई कोट में स्टे लेने की अवशक्ता क्या थी केवल दबाव की राजनीती प्रतिशोत की भावना से जूटे प्रक्रण बनाना ये इनकी आदत बन चुकी है और ये नैशनल हैरिल जोकी आजादी के संघर्ष में सदार पतेल पंडे जवाला नहरू पुशतम दास ठंडन अचार रनेंदेब रफिय हमद के द्वाई और अन्य इनितने अन्यताओं ने 1937 में आजादी की लड़ाई में लोगों को जागरत करने के लिए नैशनल हेरल्ड प्रारम किया था और उसके बार नैशनल हेरल्ड चलता रहा लेकिन धीरे धीरे जो सभी आज प्रिंट मीडिया की हालात है उसके कारण घाटा होता गया और काफी बड़ी तादाद में वहां के कर्णचारियों को वेतन आदी का भुकता नहीं हो रहा था इसलिए उसके सा चर्चा करने के बाद VRS की स्कीम लगाई गई और लगभक सरसत करोर रुपे जो उनकी देंदारियां थी उसका पेमेंट किया गई और कॉंग्रेस पार्टी की फंड से उसका पेमेंट हुआ इसकी शिकायद चुनावायों की गई और माननी चुनावायों ने कहा कि इसमें कोई किसी प्रकार का बंधन नहीं है या कोई प्रतिवन नहीं है किस प्रकार से पैसा खर्च किया जाता है इसका कोई नियंग नहीं है पीपल्स एप्रटेशन एक्ट में याने कि उनकी जो प्रात्ना थी वो खारिश कर दी इलेक्शन कमिशन ने खारिज कर दी, इन्फोर्स्मेंट डारेक्टर ने खारिज कर दी, एक भी F.I.R. कहीं दर्ज नहीं है, कोई प्रमान नहीं है, अब उसके बाद हुआ क्या? कि यंग इंडिया की एक समाचार उसकी magazine चालो की गई, कंपनी शुरू की गई, और उस कंपनी ने सारे shares जो थे, उसका equity बढ़ा के shares लिये, और shares लेने के बाद, आज की परिसितिसी वोई है, इसमें regularly Congress Party को छुपाना होता तो वो अपने accounts में बताती नहीं, audit हुआ, और audit होने के बाद, election commission ने उसको सुविकार किया, enforcement director ने सुविकार किया, कोई F.I.R. है नहीं, फिर भी सोनिय जी और राहुल जी पर राजने तेक दबाव, डालने का ये कुटिल प्रयास है, लेकिन ये भूल जाते हैं कि ये वो परिवार है जिसने, अंग्रेजों के सामने घुटना नहीं तेका, जिस परिवार से दो-दो लोगों ने देश के अखंता एक्ता के लिए शाहदत दी, वो ऐसे समंज और ऐसे बुलावे से जूटे प्रगणों से क्या डरेगा, डरने वाले नहीं है, और द्रड़ के मुकाबला किया जाएगा, यागी इंडिया नो प्रॉफिट कंपनी है, एक भी पैसा निजी तोर पर नहरू गांधी परिवार के किसी सदस ने आज तक ना तो असोशेट जनल परिवार के से लिया, ना यंग इंडिया से लिया, एक पैसा ने, उसके बावजूद भी इन्हें बदनाम किया जाएगा है, हम इसका विरूद करते हैं, और राहुर गांधी जी कल एएएएसीसी से इन्फोर्स्मेंट डारेटर की दफ्तर में जाएंगे, और हम सब लोग जो मेंबर्स और पारलेमेंट थे, वरकिंग कमिटी मेंबर्स हैं, वो एएसीसी में कल साड़नो बजे हम लोग एकत्रे थोंगे हैं। आज पूरे देश में माहौल दराने का, धबकाने का चला हुआ है, एक नई संस्कृती चल गई है, बुल्डोजर संस्कृती, जिसका कि कहीं किसी के देश के कानून संविधान में कहीं उसका उल्लेक नहीं है, फिर भी बनमाने ढंक से जिसको चाहे उसका घर तोड़ दो, मकान तोड़ दो, ये संविधान इनके लिए कोई मतलब नहीं लगता है, शपत लेते हैं पद की समयधान की शपत लेते हैं निश्बक्षता से काम करने का जनता को वाड़ा करते हैं लेकिन पूरे तरीके से भारती जनतापाटी प्रदेशों में और देश में पक्षपाड तौर पर राजनेतिक पतिद्वंदियों को और कुछ विशेश वर्गों के खिलाफ आज ये अभिहान चलाए हुए हैं हम इसका कड़ा विरोध करते हैं कोई पूछना चाहते हैं पूछ लीजिए लेकिन एक बात है मैं इसी सब्जेक्ट पर प्रश्णों लूँगा दूसरे का लेना है तो बहार चलके हम लोग टिक टैक्ट कर सकते हैं जमीनी लड़ाई तो आज तक लड़ते ही रहे भी गया कि हम लोग तो लड़ते आए लड़ेंगे भी बात यह है कि अगर इस तरह से परिशान किया गया आप ने देखो सत्तर के दशक में इंद्राजी को जूटे मुकद में फसाया गया था संजय गांदी जी को फसाया गया था क्या कॉंग्रेस डरी क्या लाखों लोग जेल में गए प्रविज जी अब जैसा हो अभी तो हम लोग को यही समाचार है कि साड़ोनों बज़ आए सी सी पहुंचना है अब पैदल जाएंगे या कुछ लोग राहुल जी के साथ जाएंगे यह वहां का जो प्रशासन है उनके साथ यह सी सी सर्चा करेगी और निर्ने करेगी जी अभी तो हम लोगों ने जो निर्ने लिया है पार्टी ने वो केवल दिल्ली में इसका प्रदर्शन होगा जी मुद्दे तो बहुत है प्रदर्शन हो भी रहे क्या महंगाई का मुद्दा कोई छोटा है क्या बेरोजगारी का मुद्दा कोई छोटा है तो इस तरह से हमारे आंदोनन प्रदर्शन तो चल रहे हैं जमीनी लड़ाई लड़ रहे हैं आगी भी लड़ेंगे तुम बताएं न मैंने आपसे इसमें नियम कानून का उलंगन कहा है उलंगन अगर हो तो बता दीज़े ना कहा है अगर कही नियम कानून का उलंगन हो तो एफायाद दर्ज होनी चाहिए थी आज तक एफ़ाया दर्ज नहीं हुई है अब इसकी बात अलग से करेंगे केवल केवल धन्यवाद अब इसकी बात अलग से करेंगे